हेलो फ्रेंड्स, मैं anupamaverma आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हमने बनाई है अरबी और चने की दाल की ये स्वादिष्ट recipe, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो फिर चलें इसे बनाने के लिए देख लेते हैं हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है, जो कि इस प्रकार हैं। हमने 1 कप चने की दाल को 4 पानी से धुलकर ले लिया है। चने की दाल को अच्छे से धुलना ज़रूरी होता है। और फिर हमने 250 ग्राम अरबी ली है, धुलकर छीलकर काट लिया है। ये मैंने एक कच्चा आम लिया है, इसको भी मैंने काट लिया है छोटे-छोटे पीस में। ये मैंने लहसुन लिए हैं, 10 से 12 कली लहसुन ली है जो कि मैंने काट ली है। एक प्याज लिया है जिसे मैंने काट लिया है। कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जीरा लिया है, काली मिर्च ली है, 3 लौंग ली है, एक हरी इलायची ली है, 2 मैंने हरी मिर्च ली है। ये कुछ पाउडर मसाले लिए हैं, हल्दी ली है, लाल मिर्च पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है, गरम मसाला लिया है, नमक मैंने लिया है स्वाद के अनुसार। ये मैं थोड़ी सी हींग ली है। चलिए अब इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक कुकर लिया है जिसमें मैंने सरसों का 3 बड़े चम्मच ऑयल लिया है। मैंने इस recipe को बनाने के लिए सरसों का तेल लिया है, आप कोई और तेल भी ले सकते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए फिर मैंने इसमें सारे खड़े मसाले डाल दिए हैं। जब ये खड़े मसाले अच्छे से पक जाएंगे तब हम इसमें हरी मिर्च को भी डाल देंगे। हरी मिर्च जल्दी पक जाती है, इसलिए ध्यान रखिएगा। हरी मिर्च जब अच्छे से पक जाएगी तब हम इसमें कटे हुए लहसुन भी डाल देंगे। लहसुन को भी हमें अच्छे से पकाना है। लहसुन को करीबन 1.5 से 2 मिनट तक पकाना है। जब ये लहसुन अच्छे से पक जाएगा तो अपना कलर चेंज कर देगा। देखिए लहसुन अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें कटे हुए प्याज भी डाल देंगे। प्याज को भी हमें अच्छे सुनहरे होने तक भून लेना है। प्याज को करीबन 1 से 1.5 मिनट तक लगेगा भूनते हुए तेज आंच पर। फिर जब प्याज पक जाएगा तब हम इसमें अब हम इसमें कटी हुई अरबी भी डाल देंगे। अरबी को हमें अच्छे से चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक भून लेना है। अरबी को अच्छे से भूनना है जिससे बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है अरबी में। अरबी जब भुन जाएगी तब हम इसमें कच्चा आम भी डाल देंगे। कच्चा आम डालकर हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, आम को गलाना नहीं है, सिर्फ 10 से 20 सेकंड तक इसे चलाते हुए पका लेना है। जब अब ये आम पक गया है, अब हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे। थोड़ा सा पानी भी साथ में डाल देंगे जिससे मसाले जले नहीं, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। फिर इसे चलाते हुए हमें पका लेना है, दो से दो मिनट तक पका लेना है।
अब अच्छे से मसाले को पका लेंगे। मसाला अगर जल रहा हो तो उसमें आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं। अब हम मसाले को अच्छे से पकाकर इसमें धुली हुई दाल डाल देंगे चने की। चने की दाल डालकर भी आपको इसे दो से तीन मिनट तक भूनना है। फिर इसे पानी डालकर कुकर को हमें बंद कर देना है। कुकर में हमें तेज़ आंच पर तीन सीटी देनी है। फिर हमें गैस को धीरा कर देना है। फिर हमें धीरे गैस पर इसे पाँच से छः सीटियाँ लगानी है। इतनी सीटियों में दाल हमारी अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। आप अपनी दाल में अपने हिसाब से पानी डालिएगा। मैंने तो इसमें तीन गिलास पानी डाला है। मेरे गिलास छोटे हैं साइज़ में, आप अपने हिसाब से पानी डाल देना। अब हम कुकर का ढक लगा देते हैं और इसे सीटी देने के बाद जब स्टीम निकल जाएगी तब हम इसे खोलेंगे। अब स्टीम निकल गई है, मैंने कुकर को खोल दिया है। देखिए मेरी दाल पक चुकी है अच्छे से। अगर इस टाइम आपकी दाल नहीं पकी हो या थोड़ी सी मोटी मोटी दिखे तो आप उसे घर में जो मथानी होती है उससे मथ लेना, थोड़ा हल्के हाथों से, ज़्यादा मत मथिएगा नहीं तो अरबी के पीस भी भरता हो जाएंगे। चलिए फिर अब इसे हम सर्व कर देते हैं। सच में ये दाल खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे चावल के साथ और या रोटी के साथ और पूड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। चावल के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है। मैंने इसे चावल के साथ ही सर्व किया है। अगर आप सभी को मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you.